पिछले दो दिनों में Bihar में जितनी हत्या, लूटपाट, बलात्कार की घटना हुई है उतने तो पूरे देश में नहीं हुई। वहीं मणिपुर हिंसा पर जांच समिति जो गठित की गई थी उसने वहां पर जाकर क्या जांच की और उसने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा है, इस रिपोर्ट में हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन Bihar का आंकड़ा जान करके आपका कलेजा दहल जाएगा और आप दंग रह जाएंगे। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन सभी लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। अब हम आपको Bihar का के बारे में जो दो दिनों का यानी कि 29 जुलाई और 30 जुलाई का जो सिर्फ दो दिनों का आंकड़ा देने जा रहे हैं कि कितनी हत्याएं हुई, कितनी लूट हुई, कितनी बलात्कार हुए, वो जानकर आप हैरान रह जाएंगे। और हम सबसे पहले ये क्लियर कर देते हैं कि ये जो हमारे जो संज्ञान में आया है हम सिर्फ वही घटना आपको बता रहे हैं, बल्कि ऐसे दर्जनों घटना और ज़्यादा हुई होगी जो कि हमारे संज्ञान में अभी तक नहीं आ पाई है। हमारे जो सीमित संसाधन है और उस संसाधन में जो हमें संज्ञान में आ पाया है, जो हमारे रिसर्च में आ पाया है, वो हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहली घटना है कि पटना में गोली मारकर युवक की हत्या कर दी गई। वहीं पटना के कदम कुआं में राजू यादव की जो है अंधाधुंध फायरिंग में हत्या कर दी गई। इसमें दो लोग घायल हुए थे, इसमें एक राजू यादव की मौत हो गई है और ये राजधानी की घटना है। पटना के कदम कुआं थाना क्षेत्र में यह घटना हुई है। और आपको बताते चले कि वहीं बाढ़ के करेलिया में रोहित पांडे की हत्या कर दी गई, Katihar में दुकानदार की हत्या कर दी गई, सिवान में रास बिहारी singh की हत्या कर दी गई, मोतिहारी में उप मुखिया के भाई की हत्या कर दी गई, अररिया में पति के सामने ही पत्नी से दुराचार की घटना को अंजाम दिया गया। वहीं सिकटा के कंगली थाना क्षेत्र के सबैथवा गांव में दलित परिवार के साथ मारपीट की गई और उस दलित परिवार की नाबालिग बेटी को उसी के घर से अपहरण कर लिया गया है और अभी तक पुलिस बरामदगी नहीं कर पाई है। वहीं आपको बताते चले कि बिहटा में बालू खनन के लिए गोलीबारी हुई है, एक के सैंतालीस से गोली चली है, जिसमें अंधाधुंध जो फायरिंग हुई इसमें एक लोगों की मौत की सूचना आ रही है। वहीं आपको बताते चले कि darbhanga में मुहर्रम के दौरान छह लोग घायल हो गए हैं, तीन पुलिस वाले भी जख्मी हैं और ग्यारह लोगों की गिरफ्तारी हुई है। अभी आपको बताते चले कि darbhanga लगातार दंगों की आग में जल रहा है। वहीं आपको बताते चले कि कैमूर में मुहर्रम में बवाल हुआ है, तोड़फोड़ हुई है, पत्थरबाजी की घटना को अंजाम दिया गया है। अरवल में ताजिया जुलूस में पांच घायल हुए हैं। डिप्टी कलेक्टर देव ज्योति भी घायल हुए हैं। और सबसे बड़ी हैरानी की बात तो ये है कि ये जो घटना जो सॉरी अरवल में जो हुई है, ये डीएम आवास के पास में हुई है और डीएम आवास के पास में ही डिप्टी कलेक्टर का सर फाड़ दिया गया, पत्थरबाजी हुई है और जमकर रोड़ेबाजी की गई, जिसमें पांच घायल हैं और डीएम आवास के पास ये घटना घटी है। वहीं भागलपुर में ताजिया जुलूस में युवती को जख्मी कर दिया गया, यानी कि युवती जो सड़क से जा रही थी और लोग जो मुहर्रम में जो वो खेलते हैं, जो खेला कहा जाता है, उस खेला को खेलने के दौरान युवती को जख्मी कर दिया गया। वहीं गया में दो समुदायों यानी कि हिंदू और मुस्लिम में झड़प हुई है और ताजिया जुलूस के दौरान हंगामा हुआ है, जमकर पत्थरबाजी हुई। हालांकि पुलिस ने इस घटना को तुरंत कंट्रोल कर लिया। वहीं आपको बताते चले कि सहरसा में राजेश झा के घर अपराधियों ने घुसकर मारपीट की, लूटपाट की घटना को अंजाम दिया और परिवार वालों को बंधक बनाकर लूटपाट कर चलते बने। वहीं सहरसा में राजेश झा के घर अपराधियों ने घुसकर मारपीट की थी। वहीं फारबिसगंज में मुहर्रम के जुलूस के दौरान नाबालिग के साथ गैंग रेप कर उसे फेंक दिया गया है। ये घटना सहरसा सॉरी फारबिसगंज की है, जहां पर मुहर्रम के दौरान मोहम्मद सॉरी मुहर्रम के शोरगुल के दौरान एक नाबालिग से एक नाबालिग से गैंग रेप किया गया है और उसे फेंक दिया गया बाद में। वहीं पालीगंज में 22 साल का एक युवक पेड़ से लटका मिला। बोचहा में किराना दुकानदार राहुल कुमार की हत्या। पटना के फुलवारी शरीफ में होटल मालिक को पिस्टल से डराता दिखा पुलिस वाला, पुलिस वाले को सस्पेंड कर दिया गया। अब आप जरा सुनिए कि आखिर ये Bihar की घटना है और ये घटना 29 जुलाई और 30 जुलाई की हुई है, जो कि हमने अभी जो आपको बताया ये लगभग 20 घटना के बारे में बताया और लगभग सैकड़ों ऐसी घटनाएं हुई है। हमारे पास सीमित संसाधन है, इसलिए हर जिला की रिपोर्ट हमारे तक नहीं पहुंच पाती है। वहीं आपको बताते चले कि मणिपुर में India गठबंधन के 9 सदस्यीय टीम गठित की गई थी, जो कि मणिपुर दौरा किया और वहां से आकर के अपनी जांच रिपोर्ट पेश की है। उनमें किन किन लोगों का नाम है, अब वो नाम जरा आप जान लीजिए। पहला नाम है श्री अधीर रंजन चौधरी, ये कांग्रेस के नेता है। दूसरा नाम है श्री गौरव गोगोई, ये भी कांग्रेस के नेता हैं। अब देख लीजिए, ये जो दो कांग्रेस के नेता हैं, इनको अपने राजस्थान में जहाँ पे इनकी सरकार है, जहाँ पे छत्तीसगढ़ में इनकी सरकार है, वहाँ पे नाबालिग के साथ रेप होता है, वहाँ पे हत्या हो रहा है, बलात्कार हो रहा है, तो कांग्रेस को ये दिखाई नहीं दिया अपने राज्य में, ये लोग मणिपुर चले गए। उसके बाद तीसरा नाम जो है वो है मिस्टर राजीव रंजन ललन singh, जेडीयू। ये जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, इनको Bihar की घटना दिखाई नहीं दे रही है, ये माननीय मणिपुर दौरे पर गए थे। पांचवा नाम जो सॉरी चौथा नाम है मिसेस सुष्मिता देव, ये टीएमसी की है, तृणमूल कांग्रेस की। अभी बंगाल में लगातार हत्याओं का दौर चल रहा है, मुहर्रम के दौरान भी गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया गया है, झड़प हुई है, पत्थरबाजी हुई है। तृणमूल कांग्रेस को अपने राज्य की घटना दिखाई नहीं दी, ये लोग मणिपुर गए। उसके बाद श्रीमती कानी मोझई, ये डीएमके की नेता है। ये डीएम का जो है तमिलनाडु में इसके मंत्री को ईडी ने गिरफ्तार किया भ्रष्टाचार में, और अभी तमिलनाडु में क्या हालात है वो किसी से भी छुपा नहीं है, और ये लोग गए थे मणिपुर। उसके बाद छठा नाम है श्री सुबोध कुमार, सीपीआई के है। सातवां नाम है श्री ए ए रहीम, सीपीआईएम, और आठवां नाम है प्रोफेसर मनोज कुमार झा, RJD. नौवां नाम है श्री जावेद अली खान, एसपी। प्रोफेसर मनोज कुमार झा जो हैं ये RJD के नेता हैं। और आपको बताते चले कि अभी हमने Bihar की मात्र दो दिनों की लगभग 20 से ज़्यादा घटना बताई, और जदयू और राजद अभी Bihar में मिलकर के सरकार चला रही है। ये लोग कुछ वैसा ही काम कर रहे हैं कि अपनी बेटी, मतलब अपनी बेटी किसी और के साथ भाग गई है, लेकिन इनको उस बात की चिंता नहीं है कि हमारी बेटी किसी और के साथ भाग गई है, बल्कि दूसरे की बेटी अगर भाग गई है तो उसके लिए ये लोग ढिंढोरा पीट रहे हैं। ये लोग अपनी बेटी को पहले संभाले ना, पहले अपने राज्य को संभालना चाहिए कि अपना राज्य इनसे संभल नहीं रहा है। और कभी ये लोग मणिपुर चले जाते हैं, कभी यूनाइटेड स्टेट चले जाते हैं, कभी कहीं और चले जाते हैं। तो आखिर इन लोगों को क्या कहा जाए। और थेथरलॉजी की भी एक हद होती है कि जो व्यक्ति अपना परिवार नहीं संभाल सकता है, जो व्यक्ति अपना राज्य नहीं संभाल सकता है, वो व्यक्ति अगर दूसरे पर ज्ञान दे तो कैसा लगता है। जरा सोचिए कि किसी का बेटा अगर चोर चुहार हो, किसी का बेटा अगर चोर चुहार हो और उसका बाप दूसरे के बेटा को ज्ञान देने जाए तो उसको आप क्या कहिएगा? उसे आप सरल भाषा में थेथर कहिएगा, उसको आप सरल भाषा में कहिएगा बेशर्म कहिएगा कि एक ऐसा बेशर्म इंसान जिसको अपने बेटा का चोर चुहार है वो नहीं दिखता है और दूसरे को ज्ञान देने चलता है। वही अभी Bihar में हो रहा है। और Bihar के जो माननीय जो राज्यसभा सांसद हैं मनोज झा जी, ये गए थे। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है मुंगेर से जो सांसद हैं लोकसभा के राजीव रंजन singh उर्फ ललन singh, जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष, ये लोग मणिपुर दौरे पर गए थे और वहां से आकर के इन लोगों ने बताया है कि मणिपुर के हालात ठीक नहीं है, राज्यपाल महोदया को ज्ञापन सौंपा गया है, राष्ट्रपति शासन की मांग की गई है। तो जरा सोचने की बात है कि आखिर ये लोग कितने ज़्यादा बेशर्म हो चुके हैं कि इनके घर में आग लगी हुई है और दूसरे का ये लोग जाकर के ये कर रहे हैं। ये वही बात है कि गांव घर में आप कुछ औरतों को देखेंगे कि जिनकी बेटी अपनी कुलक्षणी होती है, जिनका बेटा अपना ही चोर चुहार होता है, लेकिन दूसरे के घर में जाकर के ये लोग ताका झांकी करते हैं, ठीक वैसी ही स्थिति अभी Bihar में हो रही है और Bihar में जंगल राज कायम हो चुका है। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar का कहना है कि Bihar में सुशासन बाबू की सरकार है और माननीय उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav का कहना है कि ये जनता राज है। आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है, आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं, कृपया अपनी अनमोल राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.